हेलो दोस्तों, आज की इस Video में जो India Post के अंदर GDS की चालीस हज़ार आठ सौ नवासी वैकेंसी निकली हुई है अलग-अलग स्टेट में, उसकी पूरी प्रोसीजर आपको समझाने वाला हूं। ध्यान रखना, इस Video को लाइक करना मत भूलना और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर करना, सबको बेनिफिट मिलेगा। बहुत सारी जानकारियां हैं जो आपको अभी भी इसके बारे में नहीं पता है, तो सारी जानकारियां मैं आपको देने वाला हूं। और ये जानकारियां मैंने कहां से ली है, बीपीएम और एबीपीएम, दो तरह की पोस्ट होती है। एबीपीएम को हम GDS बोलते हैं और इससे ऊपर होता है बीपीएम। ये दो तरह की पोस्ट होती है और दोनों ही Candidate से मैं मिलकर आपको बता रहा हूँ। मतलब लास्ट ईयर ऐसे दो Candidate थे जिनकी Joining हुई है, उनकी डिटेल, उन्होंने ये सारी डिटेल मुझे दी। वो थोड़े कैमरा फोबिया हैं, कैमरा के सामने नहीं आना चाहते, तो उन उनसे मैंने क्वेश्चन पूछे आप लोगों के लिए और ये क्वेश्चन मैं आपके क्लियर कर रहा हूँ। दोस्तों रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। आपको मैं बताऊंगा कि इस फॉर्म को कहाँ से अप्लाई करना चाहिए, फिर कट ऑफ कैसे लगती है, कट ऑफ का क्या क्राइटेरिया होता है, कैसे लगती है, समझ में आना चाहिए आप लोगों को। उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Joining कैसे होती है, Joining के बाद आपकी कोई ट्रेनिंग भी होती है या नहीं होती है, और ट्रेनिंग होती है तो कितने टाइम के लिए होती है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि काम क्या है, उसके बाद आपकी सैलरी क्या मिलने वाली है। इसके अलावा आप लोगों का Promotion का भी एक तरीका है, उस तरीके के बारे में बताऊंगा। सबसे लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि जो आप ज्वाइन कर रहे हो ये एक परमानेंट जॉब है कि नहीं है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फॉर्म कहां से अप्लाई करें। दोस्तों फॉर्म अप्लाई करना चाहिए कट ऑफ के अकॉर्डिंग, जैसा कि मुझे बताया गया। देखिए, आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं हरियाणा स्टेट से। हरियाणा स्टेट में आपको एक डिवीजन सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब जिस डिवीजन में आप सेलेक्ट कर रहे हो उस डिवीजन में जो वैकेंसियां हैं वो आपको देख लेनी है अच्छे से, ठीक है। आप ओबीसी से हो, आपकी वैकेंसियां हैं या नहीं है। आप जनरल से हो, आपकी वैकेंसियां हैं या नहीं है। वो वैकेंसी देखने के बाद उसमें आप अप्लाई कीजिए, ठीक है। आपने जैसे ही उस डिवीजन में अप्लाई करते हो, डिवीजन वाइज कट ऑफ लगती है। ध्यान रखना, डिवीजन के अकॉर्डिंग ही कट ऑफ लगती है। मतलब मान लीजिए किसी ने, मेरा डिस्ट्रिक्ट है रेवाड़ी, हरियाणा के अंदर, हरियाणा डिस्ट्रिक्ट में रेवाड़ी अप्लाई कर दिया। आप किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हो, ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से, बस वहां की लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए, जो कि मैंने पिछली Video में आपको समझाया था। वो Video भी देख लेना कि कौन-कौन से स्टेट से आप लोग भर सकते हो। आप हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट हैं, आप हिंदी जानते हैं, आप इंग्लिश जानते हैं, तो किस किस स्टेट से आप फॉर्म भर सकते हो। आप कहीं से भी फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। पहला पॉइंट तो ये मैं आपका क्लियर कर दूं। जब आप फॉर्म भरते हैं, एक स्टेट चूज करते हैं, तो उस स्टेट में आपको एक डिवीजन चूज करना पड़ता है, जो कि साइड में फोटो में आपको दिखाई दे रहा होगा, हरियाणा में कौन-कौन से डिवीजन है। इन डिवीजन में से आपको एक डिवीजन सेलेक्ट कर लेना है। एक डिवीजन सेलेक्ट कर लिया, लेकिन ध्यान रखना अगर आपके इस डिवीजन में ज़्यादा बच्चे आ गए तो कट ऑफ उन बच्चों के अकॉर्डिंग लगेगी, ना कि पूरे हरियाणा के लेवल पे। समझ में आया कि नहीं आया? पूरे हरियाणा का इसमें कोई रोल नहीं है। कट ऑफ जो लगनी है वो आपके डिवीजन वाइज लगनी है। आपके डिवीजन में मान लीजिए एक लड़की है 85% और एक लड़का है 85%, तो लड़की को पहले प्रेफरेंस दी जाती है, ठीक है। ऐसे समझना इन चीज़ों को। तो फिलहाल मैं आपको बता दूं फॉर्म कहाँ से अप्लाई करना चाहिए। एक तो उत्तर प्रदेश में फिलहाल 8000 वैकेंसियां हैं। दूसरा ये देखो आप कि हरियाणा बोर्ड के अंदर जैसे आप देखते हो बहुत सारे मार्क्स दे देते हैं, ठीक है, अच्छे मार्क्स देते हैं 100% तक, 98%, 99% मार्क्स ही देखे जा रहे हैं बस, कोई सीजीपीए कुछ नहीं देखा जाएगा, आपके मार्क्स कैसे हैं ये इंपॉर्टेंट है। तो ये आप अप्लाई करेंगे। दोस्तों आई होप आपको कट ऑफ का मैटर समझ में आया होगा। अब कट ऑफ लगने के बाद आपकी बात आती है Joining की। तो डेढ़ महीने के अंदर अंदर सारा काम हो रहा है, फॉर्म भी अप्लाई हो जाता है, फॉर्म की कट ऑफ भी लग जाती है और आपकी Joining भी आ जाती है। Joining आपके उसी डिवीजन में आएगी जहां से आप अप्लाई करोगे। तो मैं एक Candidate जो विकास है, जो बीपीएम है, ठीक है, एबीपीएम इससे नीचे वाली पोस्ट है, बीपीएम की बताता हूँ। उसने पहले राजस्थान से अप्लाई किया, ठीक है, हरियाणा की उसकी लास्ट डेट निकल गई थी, उस टाइम अलग अलग स्टेट के अलग अलग निकले थे, इस बार एक साथ निकले हैं। तो उसके हरियाणा की लास्ट डेट निकल गई थी, उसने राजस्थान से अप्लाई किया, राजस्थान में उसका नंबर आ गया। अभी रिसेंटली दो चार दिन पहले ही उसने मेरे ही गांव में ट्रांसफ़र लिया है। समझ में आया आप लोगों को कि आप लोग इंटर स्टेट ट्रांसफ़र भी ले सकते हो ऑल ओवर इंडिया कहीं भी। तो फिलहाल तो आप एक ऐसा स्टेट चूज करना जहां पे कट ऑफ कम लगने के चांस है। दूसरा पॉइंट, चांस कम कैसे होते हैं? सर्टिफिकेट देखो आप, मैच करो। कुछ बोर्ड ऐसे हैं जो परसेंटेज देते ही नहीं है, मार्क्स देते ही नहीं है, जिनकी हार्ड मार्किंग होती है। टेंथ के मार्क्स पे सब कुछ डिपेंड करता है, इसके अलावा किसी पे डिपेंड नहीं करता है। चाहे आपने ग्रेजुएशन कर रखी हो चाहे पोस्ट ग्रेजुएशन, मार्क्स देखे जाएंगे टेंथ के, ठीक है। तो उस तरीके से आप लोगों को ये अप्लाई कर देना है। अब बीपीएम के बताता हूँ, उसने यहाँ पे ट्रांसफ़र ले लिया है। उससे मैंने पूछा आपकी सैलरी कितनी है, अट्ठारह हज़ार आपकी सैलरी है, ठीक है। मैंने पूछा आपको कुछ और इसके अलावा अलाउंसेज वगैरह मिलते हैं, उन्होंने बोला कोई अलाउंसेज नहीं मिलते हैं, ठीक है। आपने ट्रांसफ़र कैसे लिया? म्यूचुअल लिया। म्यूचुअल होता है कि एक बंदा उधर से आ रहा है और आप उसकी जगह जा रहे हो। बोला नहीं, मेरे को पता चला था यहाँ वैकेंसी है, मैं वैकेंसी बेस्ड आया हूँ। मैंने पूछा आपका काम क्या है, तो उनका काम मैं बता देता हूँ। उनका काम है जो स्टाम्प्स होती है ना पोस्टल ऑफिस के अंदर स्टाम्प्स सब, ये ना छोटे पोस्ट ऑफिस है गांव वाले, बड़े में भी ड्यूटी मिल सकती है, छोटे में भी। डिवीजन के किसी भी सब पोस्ट ऑफिस या पोस्ट ऑफिस, हेड ऑफिस, कहीं भी आपका नंबर आ सकता है। तो स्टाम्प्स बेचने का काम है, जो लोग आते हैं, जितनी भी योजनाएं होती हैं उनके बारे में लोगों को अवेयर करना होता है कि आप लोग ये फॉर्म भर दीजिए, डाकखाने में अकाउंट खुलवा लीजिए। अकाउंट खोलने का काम आपका होता है बीपीएम का। अब आते हैं एबीपीएम, जिसे हम GDS बोलते हैं, ठीक है। इसका काम क्या है? इसका काम है जैसे सब ऑफिस से ये लेके आता है डाक, गांव में आता है, गांव में डाक देखता है और इसके आसपास चार पांच गांव में इसकी ड्यूटी है, वहाँ पे सब जगह ये अपनी डाक वितरित करके आता है। जो लोग डाक सबमिट करते हैं उसको वापस सब ऑफिस दे के आता है। मतलब कुछ लोग डाक देने भी तो जाते हैं ना कि मेरी ये डाक पहुंचा देना, है ना, मेरा ये लेटर पहुंचा देना, तो ये उसका काम है, ठीक है। अभी तक इसका ये काम है, इसका ये काम है, बट एक दूसरे की एब्सेंस में इनको पूरा काम करना होता है। काम समझ में आया? मैं आपको लास्ट में मैंने क्या बोला था, आपको ये भी बताऊंगा कि Promotion कैसे होता है, और दूसरा सबसे लास्ट में मैंने क्या बताया था आप लोगों को, और ये भी बताऊंगा कि परमानेंट है कि नहीं है, सब बताने वाला हूँ। थोड़ा वेट कीजिए, नहीं तो आप वीडियो नहीं देखते हैं, <laughs> मैं रोक के रखूंगा इस बार आपको। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। सैलरी का हो गया, बीपीएम का, एबीपीएम की बात करते हैं। मैंने पूछा आपकी सैलरी क्या है। ये बंदा मेरे घर पे ही रेंट पे रहता है, पुराने घर पे। तो मैंने इनसे पूछा कि भैया आपकी सैलरी क्या है, इन्होंने बोला फोर्टीन थाउजेंड। तो बच्चों मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, वो ही बच्चे फॉर्म भरना जो गरीब हैं। हर बच्चा इस फॉर्म को अप्लाई ना करे। क्या है कि आप लोग फंस जाएंगे, काम मिल जाएगा आपको, पैसे मिल जाएंगे, आप अपनी पढ़ाई से छूट सकता है पीछा, पढ़ाई नहीं करनी पड़ेगी फिर आपको, मतलब नहीं करनी पड़ेगी मतलब आप मजबूर हो जाओगे, पढ़ाई कर ही नहीं पाओगे, ठीक है ना। तो मेरा कहने का मतलब ये है, जो बच्चा गरीब है, जिसको ज़रूरत है, उसको फॉर्म अप्लाई करने के लिए आप लोग प्रमोट करें कि आप फॉर्म अप्लाई करो, आपकी हेल्प हो जाएगी और साथ-साथ आप अपनी पढ़ाई भी कर सकते हैं। देखिए दो से तीन बजे, चार बजे आप फ्री हो जाते हैं, इतने गाँवों के अंदर डाक नहीं होती है, मैक्सिमम पाँच बजे तो आप फ्री हो ही जाते हैं, पाँच बजे तो ऑफ हो ही जाता है। छुट्टियाँ छः महीने के अंदर दस छुट्टियाँ मिलती हैं, यानी कि साल के अंदर आपको बीस छुट्टियाँ आप लोग ले सकते हैं। इसके अलावा जितनी भी सरकारी छुट्टियाँ होती हैं वो सारी छुट्टियाँ आपको मिलती हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि Promotion का तरीका क्या है, ठीक है। Promotion का तरीका ये है कि Promotion के लिए आप लोगों को तीन साल बाद, कितने साल बाद, तीन साल बाद पोस्टमैन का एक फॉर्म अप्लाई करना पड़ता है। डिपार्टमेंटल उसका एग्जाम होता है। इस एग्जाम को आप देते हो तो आप लोग पोस्टमैन बन जाते हो, सैलरी हो जाती है तीस हज़ार। इसके अंदर क्या-क्या आता है, इसके अंदर आपका GK, GS, reasoning, English, math, GK, ये जो जो जनरल सब्जेक्ट हैं ये तो आते ही हैं, साथ में थोड़ा सा डिपार्टमेंट के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पोस्ट ऑफिस के बारे में, योजनाओं के बारे में। समझ में आया? अच्छा, इसके बाद आता है कि आप लोगों को परमानेंट जॉब मिल रही है कि नहीं मिल रही है। तो आपको जॉब मिल रही है परमानेंट। मैं आपको बता दूं ये एक परमानेंट जॉब है, सैलरी इसमें कम है, लेकिन आगे चल के आप लोग इसमें अच्छा करना चाहते हो, आप गरीब तबके से आते हो, तो आप लोगों के लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि कुछ पैसे आप अपने घर के लिए कमा सकते हो। इसमें सिर्फ एक साइकिल चलानी आपको आनी चाहिए, इसके अलावा आपको कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। सीधी कट ऑफ लगती है, कोई एग्जाम नहीं है। दोस्तों प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना और जैसे भी आपके डाउट है प्लीज़ कमेंट में पूछना, मैं कमेंट में आपको रिप्लाई देने वाला हूँ। मेरे अकॉर्डिंग मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं, काम क्या है सब बताया मैंने आप लोगों को। और फॉर्म थोड़ा सोच लेना कहाँ से अप्लाई करना चाहिए, इसके लिए आपको सोचना पड़ेगा। फिलहाल उत्तर प्रदेश से सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, लेकिन आपको पता है उत्तर प्रदेश में कट ऑफ ज़्यादा भी जा सकती है। तो ऐसा एक मीडियम सा स्टेट लेना जहाँ के बच्चे कम थोड़ा सा पढ़ते हैं। जैसे एक बच्चे का जम्मू कश्मीर में Joining हुआ है तो जम्मू कश्मीर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ से है वो और वो जम्मू कश्मीर में Joining लेके बीपीएम की, और वो ले रहा है अट्ठारह हज़ार रुपये पर मंथ। और इसमें इस तरह और किसी भी तरह की आपकी हेल्प नहीं मिलती है वहाँ पर, आपको खुद रहने खाने का इंतजाम करना पड़ता है। ड्यूटी आपको मैंने समझा दी है, अदर स्टेट भरो अपना स्टेट भरो, सब आपकी मर्जी है। Thank you, thank you very much. आज के लिए इतना ही। जो भी क्वेश्चन आपके बचे हैं पूछ लीजिए, मैं एक एक डाउट आपके क्लियर कर दूंगा। Thank you.